हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू माई चैनल आज हमें कैप बनाना सीखेंगे एक से धाई साल के बच्चे के लिए शुरू करते हैं हमने कपड़ा लिया है इसकी लंबाई 16 इंच है और इसकी चोड़ाई 9 इंच है तो चलिए फ्रेंट्स आज हम शुरू करते हैं कैप बनाना बहुत ही असान तरीके से मैं आपको कैप बनाना सिखाऊंगी यह हमने एक पिंक कलर का कपड़ा लिया है यह इसी के साइस का कपड़ा है जो हमने नीचे वाला कपड़ा लिया है एक काले रंग की पट्टी लेंगे यह धाई इंच की है इससे हम इस कैप की बाउंडरी बनाएंगे देखिए आप अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नी किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन भी दबा देचे इससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुचेगी चलिए शुडू करते हैं देखिए अब अब हम इस कपड़े पर लेस लगाएंगे चूरनटे डालते हुए हम इसको लगा देंगे जैसे कि आपको वीडियो में दिख रहा है हम इसमें चूरनटे डालेंगे और इसको सीलते जाएंगे यह हमें राइट तरफ लगाने कपड़े की सीधी तरफ लगानी है चूरनटे जो एक्स्टा कपड़ा होगा उसको हम कट कर देंगे अब इसके ऊपर हम पिंक कपड़ा रखेंगे और इन दोनों को एक साथ सील देंगे यह मैं आप लोगों के साथ बहुत ही असान तरीका शेयर कर रही हूं देखे यह लग गया है अब इसे हम सीधा करेंगे सीधा करने के बाद देखे अब है सीधा करके हम इसको इस तरफ से दुबारा से लाई करेंगे सीधा ताकि यह पूरा सेट हो जाए अब भी देखे इसको मिहाँ से भी सेल देंगे करेंगे अब हम इसकी कटाई करेंगे अब इसको मोन देंगे फोल्ड करेंगे अब इस पर हम निशान लगाएंगे दो इंच का गैप लेकर उपर दो इंच का गैप लेंगे देखिए और इक निशान लगाएंगे यहां से लेकर और इसको में इतनी इतनी सिलाई करते हैंगे यह हमने इसको सील दिया है यह हो गए अब जितना भी एक्स्ट्रा पार्ट है इसको हम कट कर देंगे और यह हम क्याप को फिर सीधा कर लेंगे अब भी इसकी बाउंडरी बनाएंगे इसकी जो दो बादिया होती है जो हम बांगते हैं वच्चे पर गले की नीचे से वो बनाएंगे इसको हम दोनों तरफ से मोर के इस तरह से इधर से इधर तक पुरा हम इसको कवर कर लेंगे आगे आगे हम थोड़ी सी बादी को छोड़ेंगे उसके बाद हम क्याप को इसके अंदर डालेंगे देखे में आपको दिखाते हूं कैसे इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट है इसको भी कट कर लेते हैं अब देखिये इसको दोनों तरफ से मोड़के अब हम सिलाई करना चालू कर रहे हैं आग इसे हम थोड़ा सा पार्ट छोड़ देंगे देखिया लगवक साथ आठ हिंच का हम पार्ट आगे छोड़के उसके बद कैप को इसके बीच में लगाएंगे और इसको स्टिच करेंगे अब यह इसको एक साथ सील देंगे है यहां हम एक छोटी सी चुनत डालेंगे अब यहां पर एक और चुनत डालेंगे दो चुनत डालके फिर अगम इसको कंप्लीक्ट कर देंगे यह को चुनत लिए दो चुनत डालेंगे आपको अगर आप चाहे तो तीन भी डाल सकते हैं अब यह कंप्लीट हो गई है बस इसको मौड कर हम कंप्लीट कर देंगे और यह हमारे कैप बस बनके तयार हो गई है कि दो से धाई साल के बच्चे को यह अराम से आजाएगी तीन साल के बच्चे को भी आजाएगी बच्चे क्या ओниए बच्चे